Hello friends, welcome back to my channel. स्वागत है आप सबका मेरे चैनल में एक बार फिर से। तो वीडियो जो है बहुत देर के देर से आया है और आज का वीडियो जो है थोड़ा इम्पोर्टेंट है क्योंकि बिहार का जो है फॉर्म आ चुका है। आप देख सकते हैं कि बिहार का जो है फॉर्म आ चुका है BPSC BPSC TRE जो 3.0 है वो निकल चुका है फॉर्म। तो इस फॉर्म में बहुत सारे सब्जेक्ट्स जो है पहले दिए हुए हैं। पहले जैसा फॉर्म निकला था 2.0 का, तो वैसा ही जो है अब 3.0 का जो है फॉर्म निकला है। इसमें हम लोग जानेंगे कि आ, क्या एज लिमिट होगा और कैसा जो है क्वालिफिकेशन होगा और इसमें क्या ललित कला में विशेष करके जो है ललित कला, ठीक है, ललित कला विषय में हम लोग देखेंगे कि इसको माने इसमें क्या क्या हम लोग लग, लगेगा हमें एग्ज़ाम देने के लिए और कौन-कौन लोग जो है, कौन-कौन अभ्यर्थी जो है इसमें एग्ज़ाम देने के लिए एलिजिबल होंगे। तो इन सब विषयों में जो है आज हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे। वीडियो को आप लोग पूरा ज़रूर देखिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, ठीक है। तो चलिए समय नहीं बिताते हुए आज देखते हैं कि बिहार लोक सेवा आयोग का जो ये फॉर्म निकला है ये पटना और से निकला है, ठीक है, पटना से हुआ है। और इस वेबसाइट में यहाँ पे जो दिया गया वेबसाइट है इस वेबसाइट में जाना है आपको और ये आपको जो है इसका पूरा डिटेल ये फॉर्म दिख जाएगा। ओके, तो इसमें हम लोग देख रहे हैं कि पहला जो नंबर ये बोलता है कि शिक्षा विभाग के अंतर्गत प्राथमिक विद्यालय कौन-कौन सा पोस्ट, कौन-कौन सा क्लास के लिए निकला है, तो वन टू फाइव के लिए निकला है, सिक्स टू एट के लिए निकला है, नाइन टू टेन के लिए निकला है, eleven to twelve, nine to ten और इन सब के लिए जो है फॉर्म निकला है, ठीक है। वन टू फाइव जो है उसको ये लोग बोलते हैं प्राथमिक शिक्षा यानी प्राइमरी एजुकेशन। मध्य शिक्षा को बोल रहा है कि सिक्स टू एट के लिए है। विद्यालय अध्यापक और माध्यमिक के लिए है नौ से दस, विशेष विद्यालय अध्यापक नौ से दस एवं उच्च उच्च माध्यमिक विद्यालय जो कि ग्यारह से बारह के विद्यालय अध्यापक पद के लिए विषयवार रिक्त जिलावार आरक्षण पोस्ट समेकित रूप से प्रशासी विभाग द्वारा उपलब्ध कराने के बाद आयोग के वेबसाइट पर प्रदर्शित की जाएगी। यानी यहाँ पे A one to five, six to eight, nine to ten, eleven to twelve और नाइन टू टेन निकला है, ठीक है। ने दूसरा पॉइंट बोल रहा है कि अनुसूचित जाति और जनजाति यानी शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब जो हो रहा है उनको ये लोग अनुसूचित, हिंदी में बोला जाता है उसको अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति। इस चीज़ को ध्यान से आप लोग समझिएगा, ठीक है। अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति जो है किसको कहा जा रहा है, क्योंकि बहुत लोग जो है यहाँ पे हिंदी ठीक ठाक से नहीं समझ पा रहे, जो लोग बाहर के होंगे, जैसे कि विशेष करके वेस्ट बंगाल ये और इत्यादि अलग इलाके से जो होंगे तो उनके लिए विशेष रूप से ये है कि जो नहीं समझ पा रहे हैं वो अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति का मतलब यहाँ पे एससी और एसटी से है। तो उनके लिए कह रहा है कि कल्याण विभाग के अंतर्गत कक्षा एक से पाँच तक के विद्यालय अध्यापक, कक्षा छः से आठ तक के विद्यालय अध्यापक एवं कक्षा ग्यारह से बारह तक के विद्यालय अध्यापक पद के लिए विषयवार और कोटिवार रिक्त प्रशासनिक विभाग द्वारा उपलब्ध कराने के का जो वेबसाइट है वो ये होगा। यानी पहले में तो बताया है कि कौन कौन सा कहाँ कौन कौन से विद्यालय में निकला है। नेक्स्ट में बता रहा है कि अनुसूचित जनजाति लोग, जाति और जनजाति जो है वो भी one two five six two eight eleven to twelve वगैरह जो विषय के जो छात्र हैं, जो टीचर बनेंगे, दे सकते हैं। तीसरा में बोल रहा है कि अभ्यर्थी की संख्या के अनुरूप परीक्षा का संचालन एक से अधिक चरणों के में आयोजित की जाएगी। और चौथे में बोल रहा है कि इस विज्ञापन हेतु लिए जाने वाले परीक्षा में शैक्षणिक, प्रशैक्षणिक योग्यता, शिक्षक पात्रता परीक्षा और अपियर के और अपीयरिंग कैंडिडेट को सम्मिलित नहीं किया जाएगा। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जो लोग इस चीज़ को चार नंबर पॉइंट जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। कैसे है कि जब समझ लीजिए पहले जो बोला जा रहा था बार बार टी आर ई थ्री को निकलने से पहले कि अपीयरिंग कैंडिडेट को बैठने का मौका दीजिए, अपीयरिंग कैंडिडेट को बैठने का मौका दीजिए वगैरह, तो यहाँ पे साफ साफ लिख दिया गया है कि उन्हें सम्मिलित नहीं किया जाएगा। जो लोग का बीएड, सीटेट या एसटेट पेपर कंप्लीट है, पास हैं, उन्हीं लोगों को BPSC थ्री में बैठाया जाएगा। वही लोग जो है एकमात्र BPSC थ्री का एग्ज़ाम दे सकते हैं। इस चीज़ को आप लोग ध्यान में रखिएगा। ओके, नेक्स्ट बोलता है कि शिक्षा विभाग के तथा अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति कल्याण विभाग के अंतर्गत सभी विद्यालय अध्यापक के पद पर नियुक्ति होती है अनिवार्य अर्हता। यहाँ अर्हता जो आ रहा है, ये अर्हता का मीन्स होता है योग्यता यानी क्वालिफिकेशन, ठीक है, क्वालिफिकेशन, हाँ योग्यता यानी क्वालिफिकेशन। यहाँ पे अर्हता का मीन्स होता है क्वालिफिकेशन। यहाँ बोल रहा है कि शिक्षा विभाग तथा अनुसूचित जाति जनजाति और जो भी है, मैंने general caste, schedule caste, S T, S T tribe जो भी है, तो उन सब के लिए एक आ, क्या क्वाली क्वालिफिकेशन होना चाहिए इस फॉर्म को भरने के लिए। पहला होना चाहिए कि वो भारत का नागरिक हो, ठीक है। पहला नंबर में है कि वो जो है भारत का नागरिक होना चाहिए, ठीक है। दूसरे में बोल रहा है कि विद्यालय अध्यापक के पद पर नियुक्ति हेतु राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद द्वारा समय समय पर निर्धारित शैक्षिक प्रशिक्षण योग्यता धारित करता हो। विशेष विद्यालय अध्यापक के लिए अर्हता भारतीय पुनर्वास परिषद के अनुरूप अनुमान्य होगा, यानी वो कहीं पे कहीं से भी जो है उसको मास्टर डिग्री और ग्रेजुएशन, बीएड डिग्री इत्यादि का जो है वो माने उसके उसके पास वो क्वालिफिकेशन जो है होना चाहिए, ओके।
तीसरा में बोल रहा है कि राज्य सरकार तथा केंद्र सरकार द्वारा समय समय पर आहूत शिक्षक पात्रता भर्ती में उत्तीर्ण हो। ये जो आप देख रहे हैं कि उत्तीर्ण हो यानी ये जो है क्वालिफ क्वालिफिकेशन उसके पास क्या क्या होना चाहिए। पहला तो भारत का नागरिक होना चाहिए, दूसरा जो है वो उसके पास ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन इत्यादि पास होना चाहिए वो। तीसरा इंपॉर्टेंट चीज़ बोल रहा है कि शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी सी टेट, यानी सी टेट, ठीक है, या एस टेट, दोनों में से कोई भी वो उत्तीर्ण हो यानी पास हो उसमें, ठीक है। शिक्षा विभाग और अनुसूचित जाति जनजाति कल्याण विभाग के विद्यालयों एक कक्षा एक से पाँच के लिए, ये जो है आपका इम्पोर्टेंट पॉइंट है। यानी पहले तो आप समझ लीजिए कि वो भारत का नागरिक होना चाहिए। भारत का नागरिक यानी भारत में रहने वाले किसी भी राज्य में रहने वाले कोई भी व्यक्ति जो है, जो टीचर बनने के लिए एलिजिबल है, वो इस फॉर्म को फिल कर सकता है, उसे कोई दिक्कत नहीं। यहाँ पे डोमिसाइल की बात नहीं की गई है, यहाँ पे कहा गया भारत का बस नागरिक होना चाहिए वो व्यक्ति जो भी इस फॉर्म को फिल कर रहा है, ठीक है। सी टेट पास होना चाहिए। इसमें तीन नंबर में ही जो पॉइंट है उसका ए नंबर कह रहा है कि शिक्षा विभाग और अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति कल्याण विभाग के विद्यालय अध्यापकों एक से पाँच के लिए सी टेट पेपर वन या बी टेट पेपर वन पास होना चाहिए। ये आप देख रहे हैं कि इम्पोर्टेंट एक पॉइंट है कि शिक्षा विभाग के अनुसूचित शिक्षा विभाग एवं कोई भी हो, जनरल कास्ट हो, शेड्यूल कास्ट हो, एस टी, एस सी, ड्राइव या फिर डब्ल्यू एस, कोई भी कैटेगरी में वो पढ़ता हो, उसे अगर वो फॉर्म फिल कर रहा है क्लास वन टू फाइव के लिए तो वो सी टेट पेपर वन या फिर बी टेट यानी Bihar TET paper one pass होना चाहिए। सेकंड में बोलता है मध्य माध्यमिक मिडिल जो एजुकेशन है, मध्य माध्यमिक मध्य विद्यालय जो है उसके लिए कक्षा सिक्स टू एट के लिए जो लोग फॉर्म फिल करेंगे उनके पास पेपर टू या बी टेट पेपर टू होना अनिवार्य है। यानी सी टेट पेपर टू और B TET paper two class six to eight के लिए लगेगा और C TET paper one, B TET paper one class one to five के लिए लगेगा। नेक्स्ट बोलता है कि माध्यमिक विद्यालय कक्षा नौ से दस के अध्यापकों और कक्षा छः से दस तक अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति कल्याण विभाग के अध्यापकों तथा विशेष विद्यालय अध्यापकों कक्षा नौ से दस के लिए स्टेट पेपर वन होना चाहिए। ठीक है, ये भी वो कह रहा है कि क्ला, क्लास नाइन टू टेन या फिर विशेष विद्यालय, जो विशेष विद्यालय अध्यापक होंगे यानी जो स्पेशल एडुकेटर जो टीचर होंगे उनको भी स्टेट पेपर वन जो है पास होना चाहिए। यानी विशेष विद्यालय अध्यापक मीन्स वो बोल रहा है स्पेशल एडुकेटर जो होंगे, जो स्पेशल एडुकेशन किए होंगे उनको भी जो है स्टेट पेपर वन पास होना चाहिए। ओके, शिक्षा विभाग अनुसूचित जाति जनजाति अनुसूचित कल्याण अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति कल्याण विभाग के उच्च माध्यमिक विद्यालयों कक्षा ग्यारह से बारह एवं कक्षा से छः से दस तक अनुसूचित जाति एवं जनजाति कल्याण विभाग एवं के कंप्यूटर विषय के लिए एस्टेट पेपर वन में उत्तीर्ण होना चाहिए।
यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज़ जो है आप देख सकते हैं कि यहाँ पे कह रहा है कि कंप्यूटर विषय के लिए एस टेट उत्तीर्ण होना चाहिए, यानी यहाँ पे जो कंप्यूटर का जो फॉर्म निकला है, कंप्यूटर के टीचर के लिए जो फॉर्म मांग रहा है, वहाँ पे बोल रहा है कि कंप्यूटर विषय के लिए पेपर टू जो है होना चाहिए। ठीक है, कंप्यूटर विषय के लिए अगर आप कंप्यूटर विषय से फॉर्म फिल कर रहे हैं तो आपको यहाँ पर पेपर टू का होना बहुत ज़रूरी है। पेपर टू अगर आपके पास है Stet तो ही आप कंप्यूटर सब्जेक्ट के टीचर जो है बन सकते हैं, तो ही आप कंप्यूटर सब कंप्यूटर में जो है इसका फॉर्म फिल कर सकते हैं। ओके, अभी तक यहाँ पर Lalit Kala के बारे में ऐसा कुछ नहीं कहा गया है, बस इतना ही कहा गया है कि कक्षा सिक्स टू एट अध्यापकों के लिए सी टेट पेपर टू या बी टेट पेपर टू होना चाहिए। माध्यमिक के लिए यानी नौ से दस अध्यापकों के लिए या फिर छः से दस अनुसूचित जाति जनजाति या फिर नॉर्मल अध्यापकों के लिए, जो भी मैंने किसी भी कैटेगरी में अगर वो पढ़ते हैं, या फिर विशेष विद्यालय अध्यापक यानी स्पेशल एडुकेटर जो होंगे उनके लिए नौ से दस के लिए Stet पेपर वन पास होना चाहिए। और शिक्षा विभाग के अनुसूचित जाति जनजाति कल्याण विभाग के उच्च माध्यमिक यानी हायर एजुकेशन जो है, हाई, मैंने एच एस लेवल का जो होगा इलेवन से ट्वेल्व और कक्षा नौ से दस तक अनुसूचित जाति जनजाति कल्याण विभाग के कंप्यूटर विषय के लिए, ये आपको ध्यान में रखना होगा, कंप्यूटर विषय के लिए Stet पेपर टू होना ज़रूरी है। ठीक है, ओके। नेक्स्ट आ रहा है कि प्रमुख परंतु वर्ष 2012 से पूर्व नियुक्ति और कार्यरत शिक्षा जो दक्षता परीक्षा उत्तीर्ण होंगे के लिए शिक्षक पात्रता परीक्षा उत्तीर्ण अनिवार्य नहीं होगी। ओके, नेक्स्ट बोलता है शिक्षा विभाग के विज्ञापन इतना दिनांक सत्रह छः आलोकन स्पष्ट रूप से कहा गया है कि बी सी टेट अभ्यर्थियों के लिए बी टेट दो हज़ार सत्रह के लिए लागू प्रावधान सामान्य कोटि के अभ्यर्थियों को न्यूनतम सिक्सटी परसेंट अंक होना चाहिए। अच्छा, एस टेट या बी टेट में आपका कम से कम सिक्सटी परसेंट नंबर होना चाहिए और पिछड़ा वर्ग अन्य पिछड़ा वर्गों के लिए फिफ्टी फाइव परसेंट होना चाहिए, या सामान्य कोटि महिलाओं के उम्मीदवारों को पचपन प्रतिशत अंक अनुसूचित जाति जनजाति या कहीं भी हो वो निशक्त कोटि के उम्मीदवारों को न्यूनतम पचास परसेंट अंक के आधार पर उत्तीर्ण माना जाएगा। ठीक है, तो ये कह रहा है कि अगर आपका सी टेट और बी टेट में, ठीक है, सिक्सटी परसेंट है सामान्य कोटि के अभ्यर्थियों को, माने माने जनरल कास्ट को सिक्सटी परसेंट अंक अगर वो मिला है उसको, तो वो पास माना जाएगा। लेकिन यहाँ पे एक और बात कही गई है कि पिछड़ा वर्ग, अत्यंत पिछड़ा वर्ग और सामान्य कोटि की महिलाएं, सामान्य कोटि यानी जनरल कास्ट की महिलाएं और पिछड़ा वर्ग, अत्यंत पिछड़ा वर्ग की उम्मीदवारों को पचपन परसेंट अंक में ही पास माना जाएगा।
एवं अनुसूचित जाति, जनजाति और निम्न कोटि की उम्मीदवारों को पचपन, पचास परसेंट अंक में पास माना जाएगा। तो ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। जैसे हम लोग सीटेट में बोलते हैं कि नब्बे नंबर लाने के से ही जो है पास हो जाता है, लेकिन सीटेट में सामान्य कोटि के जो अभ्यर्थी होंगे या बी टेट में सामान्य कोटि के जो अभ्यर्थी होंगे, विशेष रूप से पुरुष बोल सकते हैं, यहाँ पे तो वही समझ में आ रहा है, उनके लिए साठ नंबर लाना बहुत ज़रूरी है। अगर वो साठ नंबर लाएँ, मैंने सॉरी सिक्सटी परसेंट नंबर लाए हैं तो ही वो इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। और इसके अलावा अगर सामान्य कोटि की महिलाएँ, यानी अगर जनरल कास्ट की कोई महिला है या फिर अत्यंत पिछड़ा वर्ग या पिछड़ा वर्ग जो ग्रुप है वो पचपन परसेंट नंबर लाएगा तो उसको जो है पास माना जाएगा। ठीक है, डेढ़ सौ का पचपन परसेंट आप निकाल लीजिए कितना होता है। ठीक है, तो उस हिसाब से अगर आपका नंबर जो भी आएगा, तो अगर आप अगर आप जनरल कास्ट की महिला हैं, फीमेल हैं, तो आपको पचपन परसेंट में पास माना जाएगा। और अगर आप मेल हैं या और अगर आप जनरल कास्ट में पढ़ते हैं तो फिर आपको सिक्सटी परसेंट नंबर चाहिए सी टेट या बी बी टेट में। ठीक है, ओके, लिखा हुआ है। ठीक है, यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं कि ये ए नंबर क्या कह रहा है। कक्षा एक से पाँच के पद के लिए नियुक्ति कार्य क्या-क्या होना चाहिए, इसके लिए योग्यता क्या-क्या होना चाहिए। पहला होना चाहिए न्यूनतम आपको जो है पचास परसेंट अंक से पास होना चाहिए। आप, आप अगर ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन कुछ भी किए हो, प्रशैक्षणिक योग्यता अगर आपके पास है, यानी बीएड है, प्रशैक्षणिक योग्यता यानी बीएड है और शैक्षणिक योग्यता यानी आपके पास ग्रेजुएशन है, तो वो जो है आपका मिनिमम पचास परसेंट अंक होना चाहिए तो ही आप भर सकते हैं, या फिर पैंतालीस परसेंट अंक होना चाहिए उत्तर माध्यमिक में, उच्चतर माध्यमिक में, ठीक है, तो ही आप फॉर्म को फिल कर सकते हैं। ठीक है, और भी इसके बारे में बहुत कुछ दिया है। अच्छा, अथवा भी देख लेते हैं तब हम लोग न्यूनतम 45 परसेंट अंकों के साथ उच्चतर माध्यमिक अथवा, अथवा उसके समकक्ष या फिर प्रारंभिक शिक्षा शास्त्र में, प्रारंभिक शिक्षा शास्त्र में द्विवर्षीय डिप्लोमा हो सकता है आपके पास, तो भी आप फॉर्म को फिल कर सकते हैं, जो राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद मान्यता मानदंड या क्रियाविधि विनिमय 2002 के अनुसार प्राप्त किया गया हो, यानी 2002 के अनुसार हो, होना चाहिए। फिर बोल रहा है या फिर अथवा मीन्स और, या फिर आपके पास 50 परसेंट नंबर होना चाहिए उच्च माध्यमिक, उच्चतर माध्यमिक में चार वर्षीय प्रारंभिक शिक्षा शास्त्र की स्नातक यानी बी एल एड होना चाहिए, बी एड, ठीक है, होना चाहिए, मैंने वो जो B S C B Ed वाला सिस्टम जो भी निकला है वो हो, वो भी होगा तो भी आपके पास चलेगा। न्यूनतम 50 परसेंट अंकों के साथ उच्चतर माध्यमिक या फिर उसके समकक्ष हो, हो या फिर शिक्षा शास्त्र विशेष शिक्षा में द्विवर्षीय डिप्लोमा हो। विशेष शिक्षा यानी स्पेशल एजुकेशन जो होता है, हम लोग जो मैंने कुछ लोग जो स्पेशल एजुकेशन करते हैं वो अगर हैं तो भी हो सकता है, दो साल का डिप्लोमा किए हैं तो भी वो वन टू फाइव के लिए एलिजिबल माने जाएंगे। फिर फिफ्टी परसेंट जो है उसका नंबर होना चाहिए। स्नातक तथा प्रारंभिक शिक्षा में द्विवर्षीय डिप्लोमा अगर है तो भी वो इसके लिए एलिजिबल है वन टू फाइव के लिए, ठीक है।
ओके, और क्या है यहाँ पे बोल रहा है परंतु के बारे में, और या फिर बोल रहा है कि कक्षा एक से पाँच के लिए विद्यालय मूल कोटि के पिछड़ा वर्ग अंतिम पिछड़ा वर्ग जीरो पॉइंट फाइव पॉइंट टू। अच्छा, जो <clears throat> इनके लिए बोल रहा है कि जो कैटेगरी जो है, ठीक है, उनके लिए जो है सिर्फ पाँच परसेंट की छूट दी जाएगी उनको, बाकियों के लिए कोई छूट नहीं है। यानी कैटेगरी को छोड़कर, यानी जनरल कास्ट के लिए कोई छूट नहीं है, बाकी कैटेगरियों को जो है वो पाँच परसेंट की छूट उनको जो है दी जाएगी। और एक चीज़ यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ बोल रहा है कि उर्दू पदों पर जो उर्दू का जो फॉर्म, उर्दू भी तो यहाँ पे निकला है, तो उर्दू पदों पर बिहार राज्य मदरसा शिक्षा बोर्ड हो या फिर मौलाना मजरूल हक अरबी और फारसी विश्वविद्यालय हो पटना द्वारा प्रदत्त मौलवी आलिम अथवा किसी मान्यता प्राप्त बोर्ड से उर्दू की इंटरमीडिएट पचास परसेंट के साथ अगर आप पास हैं तो आप उर्दू में स्नातक की शैक्षणिक योग्यता मान्य होगी। ठीक है, उर्दू में आप भर सकते हैं। बंगालियों के लिए बोल रहा है कि एक से पाँच के लिए बंगला शिक्षकों के पदों पर इंटर में पचास परसेंट बंगला, पचास अंकों का बंगला तथा किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय में बंगला में स्नातक की योग्यता मान्य होगी। किसी सोसाइटी और ट्रस्ट के द्वारा स्थापित स्वैच्छिक संस्थानों द्वारा प्रदत्त भाषा विशेष की उपलब्ध उपाधि डिग्री भी विद्यालय अध्यापक पर नियुक्ति मान्य होगी। ठीक है, यानी अगर आप उर्दू में, उर्दू स्कूल में, मदरसा में वगैरह में पढ़े हैं तो भी इस चीज़ को आप जो भी उर्दू में स्नातक किए हुए हैं तो भी आप जो है उर्दू में भर सकते हैं। और अगर बंगाली हैं या बंगाल से हैं, बंगाली शिक्षक बनना चाहते हैं तो फिर आपको बंगला में पचास नंबर होना चाहिए और स्नातक होना चाहिए, बंगला में स्नातक यानी ग्रेजुएशन होना चाहिए। ओके, विद्यालय अध्यापक अब सिक्स टू एट के लिए बोल रहा है। सिक्स टू एट के लिए क्या बोल रहा है कि इसमें जो फॉर्म निकला है ये गणित विज्ञान विद्यालय, सामाजिक विज्ञान विद्यालय अध्यापक और भाषा यानी साइंस, सोशल साइंस और लैंग्वेज, तीन ठो पद के लिए इसको निकाला गया है। नियुक्ति हेतु न्यूनतम शैक्षणिक अर्हता क्या होना चाहिए। यहाँ पे अर्हता का मतलब आप लोग अर्हता से भी ये बहुत शुद्ध हिंदी लिखा है, तो यहाँ पे अर्हता का मीन्स हो रहा हो रहा है कि योग्यता, आपकी क्या योग्यता है, आपकी क्या क्वालिफिकेशन है, वो बताना चाह रहा है। ठीक है, कह रहा है कि स्नातक विश्वविद्यालय अनुदान आयोग से मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से प्राप्त डिग्री होगी और प्राप्त और प्रारंभिक शिक्षा में द्विवर्षीय डिप्लोमा होगा, चाहे वह किसी नाम से जाना जाता हो, चाहे वो किसी नाम से भी जाना जाता हो, आपको होना चाहिए डिप्लोमा और स्नातक या फिर स्नातक। ठीक है, अथवा और अगर ये नहीं है तो फिर कम से कम पचास परसेंट अंकों में स्नातक और स्नातकोत्तर तथा बीएड, अगर ये भी है आपके पास तो भी आप सिक्स टू एट के लिए एलिजिबल हैं। न्यूनतम 45 परसेंट अंकों के साथ स्नातक और शिक्षा शास्त्र में एक वर्षीय स्नातक यानी बी, अगर एक वर्ष का बीएड भी आपके पास है तो भी आप एलिजिबल हैं। जो इस संबंध में समय समय पर जारी किए गए राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद मान्यता मानदंड तथा क्रियाविधि नियमों के अनुसार प्राप्त किया गया हो। पहले तो बीएड एक वर्ष का होता होता था, तो अगर कोई एक वर्ष का बीएड किया और रखा है तो भी वो इस चीज़ के लिए एलिजिबल है। अगर कोई बीएड और स्नातक स्नातकोत्तर यानी बीएड सॉरी बीए एमए या फिर बीएड कर रखा हो, फिफ्टी परसेंट उसका मार्क्स हो तो भी वो एलिजिबल है। या फिर अगर वो सिर्फ B M A sorry B A किया रखा हो और उसके पास बीएड की डिग्री हो तो भी वो एलिजिबल है। ओके, नेक्स्ट बोलता है कि फिफ्टी परसेंट अंक होना चाहिए उसका माध्यमिक, उच्चतर माध्यमिक में चार वर्षीय प्रारंभिक शिक्षा छात्र शास्त्र में स्नातक होना चाहिए, बी एल ए डी होना चाहिए उसके पास तो भी चलेगा। फिर ये सब बहुत कुछ है, ठीक है। बी एड स्नातक स्नातकोत्तर होने से भी चलेगा। ओके, अब यहाँ पे एक बता रहा है कि वर्ग छः से आठ के भाषा विषय के विद्यालय अध्यापक के लिए स्नातक स्तर पर विशिष्टता अनु आनुषंगिक यानी सब सब्सिडरी विषय के रूप में संबंधित भाषा विषय पठित हो यथा भाषा संस्कृत की शिक्षक बने वो, यानी संस्कृत में स्नातक होना चाहिए, शास्त्र की उपाधि होनी चाहिए, हिंद उर्दू शिक्षक के लिए आलिम की उपाधि या उर्दू में स्नातक होना चाहिए। अगर आप संस्कृत भाषा के शिक्षक बनते हैं तो आपको ये होना चाहिए, अगर आप उर्दू शिक्षक के उर्दू के शिक्षक बनते हैं तो आपके पास ये होना अनिवार्य है। सिक्स टू एट में सामाजिक विज्ञान विषय के लिए स्नातक पर इतिहास, भूगोल, राजनीति शास्त्र, दर्शन शास्त्र, अर्थशास्त्र, वाणिज्य, मनोविज्ञान, समाजशास्त्र, गृह विज्ञान में से कोई दो विषय स्नातक पर पठित होना चाहिए। अगर अगर सिक्स टू एट के लिए अगर आप सोशल साइंस में फॉर्म भर रहे हैं तो आपके पास होना चाहिए हिस्ट्री, जियोग्राफी, राजनीति यानी पॉल साइंस, फिलोसफी, इकोनॉमिक्स, वाणिज्य यानी आपको और मनोविज्ञान होना चाहिए, समाजशास्त्र होना चाहिए, सोशल साइंस समाज शास्त्र, सोशल सोशियोलॉजी होना चाहिए, या फिर होम साइंस हो सकता है आपका, तो आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। सिक्स टू एट गणित यानी साइंस में होना चाहिए आपका, गणित होना चाहिए, सांख्यिकी, भौतिक और रसायन, जीव विज्ञान पर के विषय, किसी भी दो विषय में अगर आपका जो कॉम्बिनेशन बनता है तो भी आप इस चीज़ को भर सकते हैं। इस चीज़ को आप ध्यान से समझिएगा कि सोशल साइंस में जो है आपके पास कॉम्बिनेशन में होना चाहिए हिस्ट्री यानी इतिहास, भूगोल, राजनीति शास्त्र, दर्शन शास्त्र, अर्थशास्त्र, वाणिज्य, मनोविज्ञान, समाजशास्त्र, गृह विज्ञान यानी होम साइंस, सोशल सोशियोलॉजी, मनोविज्ञान यानी साइकोलॉजी बोल सकते हैं, हाँ, history, geography, pol science, economics, philosophy, ये सब अगर आपके पास है सोशल साइंस की सब्जेक्ट सब्जेक्ट में से किसी भी सब्जेक्ट का कॉम्बिनेशन बनता है किसी भी दो विषय का, तो फिर आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। सिक्स टू एट के लिए आप एलिजिबल हैं। ओके, अगर आप साइंस में भरना चाहते हैं तो साइंस में आपको होना चाहिए मैथ होना चाहिए, सांख्यिकी, भौतिक या रासायनिक जीव विज्ञान का जो भी सब्जेक्ट है, साइंस का जो सब्जेक्ट है अगर आपके पास है तो भी आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं साइंस के स्टूडेंट के लिए। अच्छा, का बता रहे हैं कि अगर आप सामान्य विषयों के लिए शिक्षक विभाग के अंतर्गत जो है six to nine to ten और सिक्स टू टेन जो है वो क्या क्या है उनकी ज़रूरत है। विनिर्देश विषय यानी विषय समूह में कम से कम पचास परसेंट होना चाहिए आपके पास, और आपके पास विश्वविद्यालय से स्नातक और स्नातकोत्तर में उत्तीर्ण होना चाहिए, राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद मान्यता होनी चाहिए, बीएड होना चाहिए, तो ही आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं।
बाकी तो ही फोर्टी फाइव परसेंट भी अगर आपका है तो भी आप फिल कर सकते हैं। अब आ जाता है शारीरिक शिक्षा। शारीरिक शिक्षा मीन्स हो जाता है, यहाँ पे जो शारीरिक शिक्षा बोल रहे हैं, ये शारीरिक शिक्षा का अर्थ हो जा रहा है आपका फिजिकल एजुकेशन, ठीक है। वहाँ तो हम लोग देखें कंप्यूटर के लिए आपको बताया, कंप्यूटर शिक्षा के लिए जो है आपको एस्टेट पेपर वन होना चाहिए, वन और टू में से, ठीक, कोई एक होना चाहिए, तभी आप कंप्यूटर शिक्षक बन सकते हैं। अच्छा, शारीरिक शिक्षा के लिए क्या योग्यता बताया है, वहाँ पे शारीरिक शिक्षा की योग्यता नहीं बताया है, लेकिन यहाँ बता रहा है कि विषय के लिए नौ से दस के विश्वविद्यालय अध्यापक एवं अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति कल्याण विभाग के कक्षा नौ से दस के लिए आवश्यक शैक्षणिक और प्रशैक्षणिक योग्यता, यानी वही अर्हता, ठीक है। एक वैकल्पिक विषय के रूप में शारीरिक शिक्षा के साथ पचास परसेंट अंकों के शारीरिक शिक्षा में स्नातक की उपाधि होनी चाहिए, तो ही आप भर सकते हैं। इसमें आपको बीएड की कोई ज़रूरत नहीं है, यहाँ पे बीएड नहीं दिया है, तो आप यहाँ पे यही समझ सकते हैं कि आपको फिफ्टी परसेंट मार्क्स अगर है, अगर आप वर्क सॉरी फिजिकल एजुकेशन में अगर आप ग्रेजुएट हैं तो भी आप बढ़ सकते हैं इसको। एक वैकल्पिक विषय के रूप में शारीरिक शिक्षा के साथ पैंतालीस परसेंट अंकों सहित शारीरिक शिक्षा में स्नातक का उपाधि या एसोसिएशन ऑफ इंडियन यूनिवर्सिटी अथवा इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन द्वारा मान्यता प्राप्त राष्ट्रीय तथा राज्य अथवा अंतर विश्वविद्यालयी खेलकूद तथा खेल प्रतियोगिता अथवा एथलेटिक्स में भी अगर आप सहभागिता रखते हैं तो भी आप फिजिकल एजुकेशन के टीचर बन सकते हैं। और बोल रहा है कि पैंतालीस परसेंट अंकों में अगर स्नातक उपाधि राष्ट्रीय राष्ट्रीय राज्य में अथवा अंतर विश्वविद्यालयी खेलकूद वगैरह में अगर आप एथलीट के सहभागी हैं तो भी आप भर सकते हैं। अगर आप कहेंगे कोच हैं तो भी आप भर सकते हैं। और दो हज़ार नौ के अनुसार कम से कम तीन वर्ष का अध्ययन अध्यापन अनुभव है, माना इसमें जो बोल रहा है कि आपको पैंतालीस परसेंट अंक तो होना चाहिए, अगर साथ ही स्नातक भी होना चाहिए, राष्ट्रीय शिक्षा विभाग परिषद में अगर आप कहीं काम भी कर चुके हैं तो भी ये एलिजिबल आप रहेंगे। या फिर कुछ नहीं अगर आपके पास है तो अगर आपके पास पैंतालीस परसेंट अंक हैं और अगर आप यानी फिजिकल एजुकेशन में अगर आप ग्रेजुएट हैं तो भी आप फॉर्म को फिल कर सकते हैं। यहाँ पे यहाँ पे फिर तीन वर्ष की अवधि का स्नातक यानी तीन साल का अगर आप ग्रेजुएशन किए हैं और बीपीएड किए हैं तो भी आप एलिजिबल हैं। अगर आप नहीं किए हैं तो भी आप एलिजिबल हैं और अगर आप कर आपने कर रखा है तो भी आप एलिजिबल हैं। दोनों ही स्थिति में जो है आप फिजिकल एजुकेशन के टीचर बनने के लिए एलिजिबल हैं। अभी आ जाता है संगीत यानी म्यूज़िक टीचर के लिए क्या इन्होंने दक्षता रखा है, क्या क्वालिफिकेशन रखा है, तो ये हम लोग देख लेते हैं। तो बोल रहा है कि न्यूनतम 50 परसेंट अंकों के साथ किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय और मान्यता प्राप्त बोर्ड संस्थान और संगीत शिक्षा में स्नातक उपाधि अथवा उसके समकक्ष अर्हता होनी चाहिए। मान्यता प्राप्त संस्थान के संबंध में किसी प्रकार का विवाद उत्पन्न होने पर प्रशासनिक विभाग का निर्णय अंतिम होगा। यानी यहाँ पे भी बीएड की कोई बात नहीं की गई है संगीत में, और संगीत में यहाँ पे ऐसा तो और भी कुछ नहीं कहा गया। न्यूनतम पचास परसेंट अंक आपको जो है होना चाहिए और आप जो है संगीत में ग्रेजुएट होने चाहिए। अगर आपके पास मास्टर डिग्री है तो भी बहुत अच्छी बात है, आप लेकिन आपके पास ग्रेजुएशन होना चाहिए। अब आ जाता है हमारा विषय जो कि इम्पोर्टेंट है, ये है ललित कला, ठीक है।
जो कि है ललित कला विषय। इतना देर से जिसके लिए हम लोग वेट कर रहे हैं, इतना देर से पढ़, जिसके लिए हम लोग इतना ऊपर से पढ़ते पढ़ते आए हैं, वो है ललित कला विषय अब आया है जाकर। इसके लिए क्या बोल रहा है कि ललित कला के लिए कक्षा नौ से दस एवं छः से दस तक अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति कल्याण विभाग के विधि के विद्यालय अध्यापक के लिए आवश्यक शैक्षणिक योग्यता क्या होना चाहिए। यानी अनुसूचित जनजाति और जाति इसलिए ऐड कर दिया क्योंकि यहाँ पे जनरल कास्ट कैटेगरी जो भी है सभी के लिए ये है। तो नौ से दस और छः तथा कक्षा छः से दस तक का जो विद्यालय अध्यापक के लिए आप आवश्यक शैक्षणिक योग्यता जो है ललित कला यानी फाइन Art के टीचर के लिए क्या होना चाहिए। बोलता है पचास परसेंट अंकों के साथ किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय अथवा मान्यता प्राप्त बोर्ड और संस्थान से ललित कला विषय में आपको स्नातक की उपाधि होनी चाहिए। यानी आपको जो है वो जो बी एफ ए या एम एफ ए का जो कोर्स होता है, बैचलर्स ऑफ फाइन आर्ट्स और मास्टर्स इन फाइन आर्ट्स जो होता है, ये आपके पास होना चाहिए। अगर आपके पास मास्टर्स इन फाइन आर्ट्स नहीं है, अगर आप bachelors in bachelor of fine art आपके पास है, बी एफ ए का कोर्स अगर आपके पास है, तो आप ललित कला के टीचर बनने के लिए एलिजिबल हैं। ठीक है, समझ में आया। अथवा उसके समकक्ष अर्हता या फिर उसके समकक्ष अर्हता यानी मीन्स अगर आपके पास यहाँ पे डिप्लोमा की बात तो नहीं की गई है, लेकिन बहुत लोग जो होते हैं, मैं जहाँ तक जानती हूँ कि यूपी में भी जो है इसका एक प्राविधिक कला वगैरह का कोर्स होता है, के लिए भी भर सकते हैं फॉर्म। ठीक है, लेकिन अगर पास आपके पास बी एफ ए की डिग्री है तो, तो आप एकदम निर्भय होकर एकदम आराम से जो है इसको फॉर्म को फिल कर सकते हैं। <coughs> ओके, ये तो है नृत्य के लिए डांस टीचर अगर आपको बनना है तो वही <coughs> है कि फिफ्टी परसेंट मार्क्स होना चाहिए और आप जो है डांस में जो है आप ग्रेजुएट होने चाहिए। यानी स्पेशल एडुकेटर जो है, स्पेशल टीचर जो बनेंगे उनके लिए क्या योग्यता है कि उनको जो स्पेशल एजुकेशन का होना चाहिए, विश्वविद्यालय से स्नातक की उपाधि हो और उनके पास बीएड के साथ साथ भारतीय पुनर्वास परिषद के वैध सी आर आर नंबर धारित हो, माने उनके पास कोई एक सी आर आर नंबर होता है वो उनके पास होना चाहिए। अच्छा, ये तो हो गया, ये तो बाकी सबका। एक चीज़ लेकिन ख्याल करने का है कि यहाँ पर जो है ललित कला में आपको यहाँ पे कहीं सी टेट या फिर बी टेट एस टेट के बारे में कुछ बोल नहीं रहा है, <coughs> लेकिन यहाँ पे <coughs> नाइन टू टेन और सिक्स टू टेन के लिए यहाँ पे बोल रहा है। शुरू में ही हम देख सकते हैं कि यहाँ पे बोला गया नाइन टू टेन या सिक्स टू टेन के लिए अगर आप टीचर बनना चाहते हैं तो आपको जो है एस टेट पेपर वन पास होना चाहिए। ठीक है, पर यहाँ पे साफ साफ लेकिन कंप्यूटर विषय के लिए लिया है कि कंप्यूटर विषय के लिए अगर आप टीचर बनना चाहते हैं तो आपको एस टेट पेपर टू जो है पास होना चाहिए। पर यहाँ पे ललित कला विषय के लिए ऐसा कुछ जो है यहाँ पे नहीं दिया गया है, लेकिन ललित कला विषय जो है वो सिक्स टू टेन और नाइन टू टेन के अंतर्गत ही पड़ता है, तो आई थिंक आपको एस टेट पेपर वन जो है पास होना चाहिए। आप ऐसे अगर फॉर्म फिल करके देख सकते हैं, अगर आपका लेता है तो अच्छी बात है। ओके, यहाँ पे अब आ जाते हैं हम लोग आयु सीमा में, ठीक है। उम्र कितनी होनी चाहिए, आयु कितनी होनी चाहिए, ओके। आयु सीमा <clears throat> यानी एज लिमिट क्या होना चाहिए, ये बहुत ही वाइटल एक चीज़ बन जाता है। एज लिमिट जो है अभी जो है बहुत लोगों का इतना साल से जबकि नौकरी जॉब वगैरह नहीं निकल रहा है, तो एज लिमिट जो है बहुत ही वाइटल अभी एक इशू बन गया है हम सबके लिए, क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एज जो है आपको एक आठ दो हज़ार तेईस से गिनी जाएगी। मैंने आपका जो भी एज होगा, जो भी बर्थ डेट आपका होगा, उससे आपको एक आठ दो हज़ार तेईस से आपको जो है घटाकर वहाँ से आपको जो है बर्थ डेट गिना जाएगा कि आप कितने साल के हैं। अच्छा, अब यहाँ पे दूसरा नंबर बोल रहा है शिक्षा विभाग अनुसूचित जाति जनजाति कल्याण विभाग कक्षा एक से पाँच और छः से आठ और कट ऑफ तिथि जो भी होगा ये वो बता रहा है। अच्छा, यहाँ पर न्यूनतम आयु जो होनी चाहिए आपकी इक्कीस वर्ष की होनी चाहिए, ठीक है। इक्कीस वर्ष के अगर आप हैं तो आप फॉर्म को फिल कर सकते हैं, इक्कीस से कम है तो आप नहीं कर सकते हैं। अच्छा, इक्कीस से कम है तो आप नहीं कर सकते। और अधिकतम आयु जो होनी चाहिए वो होनी चाहिए उपरोक्त सभी पदों के लिए अधिकतम आयु जो है सैंतीस वर्ष होनी चाहिए और न्यूनतम होनी चाहिए इक्कीस वर्ष, अधिकतम होनी चाहिए सैंतीस वर्ष। ये विशेष रूप से अनारक्षित पुरुषों के लिए है, यानी जनरल कास्ट के जो फीम सॉरी जनरल कास्ट के जो मेल हैं उनके लिए जो है थर्टी सेवन एज जो है रखा गया है। और इसके अलावा बता रहा है कि पिछड़ा वर्ग, अत्यंत पिछड़ा वर्ग, पुरुष एवं महिला दोनों ही तथा अनारक्षित महिला, अनारक्षित महिला यानी जनरल कास्ट की जो महिलाएँ हैं उनका एज जो है फोर्टी रखा गया है। ये बहुत अच्छा है महिलाओं के लिए कि एज जो है महिलाओं को फोर्टी रखा गया है, जनरल कास्ट की जो महिलाएं हैं उनका एज जो है फोर्टी रखा गया है। ये उनके लिए बहुत ही अच्छी बात है। बहुत लोग जो है, बहुत महिलाएं जो है इसमें पार्टिसिपेट कर सकती हैं, फॉर्म फिल कर सकती हैं। पुरुषों का एज भी जो है मोटा मोटी ठीक है, थर्टी सेवन रखा गया है वो भी ठीक है, और फोर्टी जो है जनरल के लिए ठीक है, थर्टी सेवन फोर्टी जनरल के लिए इनफ, ठीक है। <clears throat> ओके, और वार्धक्य सेना सेवावृत्ति में अगर आप कहीं हैं तो आप साठ साल तक आप फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। मतलब अगर आप एक्स सर्विस मैन वगैरह कुछ अगर हैं तो भी आप फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, उसके लिए निर्धारित उम्र जो है साठ रखा गया। ओके, ठीक है। एग्ज़ाम पैटर्न कैसा होने वाला है, जैसे कि आप देख रहे हैं कि ये वाला जो पैटर्न है ये है आ, क्लास वन टू फाइव के लिए है। तो एग्ज़ाम जो है तीन पार्ट में होगा। ये आप देख रहे हैं भाग आ, नहीं, इनका होगा भाग वन और भाग दो। अच्छा, ये one class one two five के लिए जो है दो भागों में एग्ज़ाम होगा, भाग वन और भाग दो। और क्लास <clears throat> सिक्स टू एट के लिए तीन पार्ट में एग्ज़ाम होगा, भाग वन, भाग दो और भाग तीन। Part one, part two, part three, तीन भागों में एग्ज़ाम होगा। अढ़ाई घंटा का पेपर है, डेढ़ सौ नंबर का पेपर है। डेढ़ सौ नंबर का पेपर में आपको अढ़ाई घंटा का समय दिया जाएगा, जो कि तीन भागों में एग्ज़ाम होगा। तो ये तीनों जो है आपको इम्पोर्टेंट है, ठीक है।
ओके, ये तीन कैसे क्या क्या होंगे ये देख लेते हैं कि पहले भाग में क्या क्या एग्ज़ाम होगा। पहले भाग में यहाँ पर एग्ज़ाम होगा कि आपको भाषा का, यानी पहला भाग जो आपका तीस नंबर का होगा वो होगा आपका लैंग्वेज का, ठीक है, लैंग्वेज का होगा। उसमें क्या दिया जाएगा कि भाषा अर्हता <clears throat> यानी भाषा योग्यता जो है आपकी देखी जाएगी कि क्या भाषा योग्यता है, जिसमें आएगा अंग्रेजी, हिंदी, उर्दू, बंगला, ये तीन भाषा को जो है रखा गया है, सॉरी चार भाषा, चार भाषा जो है रखा गया है। हिंदी और इंग्लिश जो है माने अंग्रेजी जो है वो कंपलसरी रखी गई सबके लिए, और बाकियों के लिए जो है हिंदी, उर्दू और बंगला जो है ये ऑप्शनल रहेगा। मतलब अगर जो हिंदी भाषी हैं वो हिंदी चूज़ करेंगे, जो बंगला भाषी हैं वो बंगला चूज़ करेंगे, जो जो अगर कोई उर्दू भाषी है तो वो उर्दू चूज़ करेगा, माने <clears throat> कोई भी एक। और इंग्लिश तो सबके लिए समान है, इंग्लिश सबको लेना है। और इंग्लिश के बाद जो है सेकंड लैंग्वेज जो होगा वो या तो हिंदी होगा, या तो उर्दू होगा, या तो बंगला होगा। तो इसमें आपको डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। जो हिंदी भाषी क्षेत्र से पढ़ते हैं वो हिंदी तो ही चूज़ करेंगे। जैसे जो बंगाल से पढ़ते हैं, जो बंगाल के छात्र हैं, जो बंगाल के टीचर्स हैं, जो बंगाल के टीचर्स जो बिहार में आकर नौकरी करना चाहते हैं, तो उनके लिए हिंदी जो है बहुत ही कठिन भाषा हो जाती है। हिंदी को समझना, उसको पढ़ना, तो उनके लिए कभी कभी जो है दिक्कत का उनको सामना करना पड़ता है, जिस वजह से उनके वो उनके लिए ये अच्छा मौका है कि उनके लिए जो है बंगला भाषा यहाँ पर रखा गया है, तो बंगला भाषा अपना अपनी जो भाषा है वो उसको चूज़ कर सकते हैं। ये पहला लैंग्वेज का है। सेकंड आ जाएगा भाग जो है सामान्य अध्ययन यानी सोशल स्टडीज़ हो जाएगा, जिसमें आपको आ जाएगा प्राथमिक गणित आ जाएगा, मैथ आ जाएगा, सामान्य जागरूकता जी जी के आ जाएगा, जी के जी एस आ जाएगा, साइंस थोड़ा आ जाएगा, फिर राष्ट्रीय भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, थोड़ा हिस्ट्री से क्वेश्चन आ जाएगा, थोड़ा ज्योग्राफी से क्वेश्चन आ जाएगा। इस तरह से आपको इसमें दिया जाएगा। ओके, भाग तीन जो है ये आपका रहेगा मेन, ठीक है, भाग तीन आपका रहेगा मेन। इसमें बोलता है कि सिक्स टू एट के लिए, ठीक है, मध्य विद्यालय के अध्यापकों के लिए एक विषय में उम्मीदवारों द्वारा इन पात्रों में से किसी एक पत्र का चुनाव किया जाना है, गणित, विज्ञान, सामाजिक विज्ञान, हिंदी, उर्दू, संस्कृत या अंग्रेजी। तो अगर आप संस्कृत या फिर अगर आप सोशल साइंस चूज़ कर रहे हैं तो आपको सोशल साइंस का एग्ज़ाम देना पड़ेगा, और अगर आप गणित विज्ञान चूज़ करें तो आपको गणित विज्ञान का एग्ज़ाम देना पड़ेगा। अगर आप हिंदी या उर्दू या संस्कृत चूज़ करें, लैंग्वेज चूज़ कर रहे हैं तो आपको अपना लैंग्वेज, यानी इसमें जो है सब्जेक्टिव होगा, ये ये जो है सब्जेक्टिव होगा, या तो सोशल साइंस या तो साइंस या तो लैंग्वेज, ठीक है। यहाँ पे एक स्पष्ट रूप से नोट दिया हुआ है, इसको पढ़ने की बहुत ज़रूरत है। इसमें क्या बोल रहा है कि सिक्स टू एट के सामाजिक विज्ञान के चयन करने वाले अभ्यर्थी जो होंगे, यानी सोशल साइंस अगर कोई चूज़ करेगा तो उसको जो है सेक्शन वन में इतिहास का विषय चयन करते करना होगा, और सेक्शन टू में अगर सेक्शन अगर वो सेक्शन वन में हिस्ट्री चूज़ करता है तो सेक्शन टू में उसको जो है जियोग्राफी, अर्थशास्त्र, राजनीति शास्त्र जो है चूज़ करना होगा, दोनों में से कोई एक, ठीक है। और अगर विषय करेंगे, अच्छा अभ्यर्थी द्वारा अगर सेक्शन वन में भूगोल विषय का चयन करता है तो सेक्शन टू में उसको अर्थशास्त्र, राजनीति शास्त्र का विषय का चयन करना होगा। यहाँ पे हिस्ट्री नहीं दिया, लेकिन यहाँ पे जो है जो है एक प्रॉब्लम यहाँ पे हिस्ट्री जो है देना चाहिए था। आप, आप फॉर्म फिलअप करेंगे तो आपको उस वक्त पता चल जाएगा कि अगर आप सेक्शन वन में भूगोल के अगर आप छात्र हैं तो आपको सेक्शन टू में वो जो है क्या दे रहा है, हिस्ट्री दे रहा है, अर्थशास्त्र दे रहा है या राजनीति शास्त्र दे रहा है।
तो आपका ये कॉम्बिनेशन होना चाहिए सोशल साइंस में, तभी आप सिक्स टू एट के लिए एलिजिबल हैं। और अगर आप हिस्ट्री हैं तो वहाँ पे तो लिख ही दिया है ज्योग्राफी, अर्थशास्त्र, भूगोल, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स और पॉलिटिकल साइंस, ये तीनों चारों विषय में होना चाहिए आपका कॉम्बिनेशन। के लिए विषय पत्र जो होगा संगीत, कला एवं कंप्यूटर को छोड़कर जो है वो छोड़कर जो है यहाँ पे बोल रहा है कि सिक्स टू एट में ना संगीत कला विषय के लिए संगीत एवं ललित कला को सम्मिलित कर परीक्षा ली जाएगी। माने इसमें जो है एक ही चीज़ चूज़ किया जाए, माने अगर संगीत है तो उसका संगीत आएगा और अगर वो कला का है तो ललित कला उसको आएगा, विषय का ज्ञान होगा। और एक चीज़ आपको यहाँ पे ध्यान रखने की जरूरत है, भाग एक जो है उसमें जो है थर्टी क्वेश्चन आएंगे, भाग टू में जो है फोर्टी का आएगा, भाग चालीस नंबर का होगा, भाग तीन जो है अस्सी नंबर का, इन तीनों को मिलाकर जो है डेढ़ सौ नंबर का पेपर आएगा। और भाग एक जो है वो आपको क्वालिफाई करना होगा, भाग एक जो है वो क्वालिफाई होगा आपको कम से कम तीस नंबर में जो है आपको फिफ कितना फिफ्टी परसेंट, मैं कितना परसेंट यहाँ पे दिया है, एक मिनट रुकिए <clears throat> मैंने देखा है, ये रहा क्वालिफाइंग मार्क्स होगा, ठीक है। भाग एक क्वालिफाइंग होगा। <clears throat> सभी विद्यार्थी अध्यापकों के लिए ली जाने वाली लिखित परीक्षा वस्तुनिष्ठ विकल्प यानी एमसीक्यू क्वेश्चन होंगे, नेगेटिव मार्किंग जो है नहीं होगी, ठीक है। नोट बोलता है कि बिहार नमा नियमावली के अनुसार जो भी है बोला सामान्य वर्ग के लिए चालीस परसेंट नंबर लाना होगा, कम से कम आपको चालीस परसेंट नंबर तो लाना ही पड़ेगा, ठीक है। <clears throat> उसके बाद बोलता है अगर आप महिला हैं तो आपको बत्तीस परसेंट नंबर लाने से आप पास कहलाएंगे, लेकिन ये तो है आपको मेरिट में लाना पड़ेगा, मेरिट में आना होगा, इसलिए आपको जो है अच्छा नंबर जो है कैरी करने की ज़रूरत है, ठीक है। ओके, अब आ जाते हैं हम लोग वो जो फॉर्म स्ट्रक्चर में आए थे, कहाँ गया, क्या क्या आपको लगेगा। आपको जो है पीडीएफ फॉर्म में जो है सब कुछ देना पड़ेगा, मैट्रिक का प्रमाण पत्र लगेगा, ये जो इम्पोर्टेंट है चीज़ <clears throat> कि आपको क्या क्या लगेगा, ठीक है। आपको लगेगा मैट्रिक का प्रमाण पत्र या अंक पत्र दोनों ही लगेगा, विज्ञापन के अनुरूप शैक्षिक प्रशैक्षिक योग्यता और शिक्षा पात्रता, दक्षता पात्रता उत्तीर्ण जो लगेगा। मैंने <clears throat> यहाँ पे बोल रहा है कि आपको जो है बी ए, एम ए या फिर और बी एड एस्टेट या बी टेट का आपका जो भी सर्टिफिकेट और रिज़ल्ट जो भी है दोनों ही लगेगा। यहाँ पे प्रमाण पत्र भी लगेगा, अंक पत्र भी लगेगा, तो दोनों ही आपको देना पड़ेगा, ये आप ध्यान में रखिए, आपको दोनों ही देना पड़ेगा। और ये जो है आपको पीडीएफ फॉर्म में देना पड़ेगा, ठीक है। अच्छा, अगर आप कैटेगरी के पढ़ते हैं तो आपको कैटेगरी का वो जो है सर्टिफिकेट वगैरह जो है देना पड़ेगा, वो सब उस पर पुट करना पड़ेगा। और <clears throat> आपको आधार कार्ड वगैरह सब कुछ जो है उसमें पुट करना पड़ेगा, जैसा जैसा वो फॉर्म में दिया जाएगा, ठीक है। यहाँ पे एक इम्पोर्टेंट है कि यहाँ पे आप शुल्क कितना देंगे, यानी पैसा कितना लगेगा आपको फॉर्म फिल करने में, जो कि सबके लिए एक इम्पोर्टेंट चीज़ बन जाता है सब कुछ सुनने के बाद। तो इम्पोर्टेंट चीज़ क्या बनता है कि सामान्य वर्ग के अगर आप हैं, अगर आप नॉर, अगर आप जनरल कास्ट से बिलोंग करती हैं या करते हैं तो आपको साढ़े सात सौ यानी सात सौ पचास रुपया आपको यहाँ पर पे करना पड़ेगा। अगर आप अनुसूचित जाति जनजाति से बिलोंग करते हैं तो आपको दो सौ रुपया यहाँ पे पे करना पड़ेगा। और अगर आप अनारक्षित या आरक्षित महिलाएँ हैं या महिला हैं, फीमेल कैंडिडेट हैं, तो आपको यहाँ पर दो सौ रुपया जो है फिल करना पड़ेगा, ठीक है। तो आपको जो है यहाँ पर दो सौ रुपया देना पड़ेगा अगर आप फीमेल कैटेगरी में पढ़ते हैं। अगर आप फीमेल हैं या फिर आप जनरल कास्ट की हों या फिर आप किसी भी कैटेगरी की हों, फीमेल हैं तो आप टू हंड्रेड रुपीज़ यहाँ पर देंगी। और दिव्यांग अगर हैं कोई तो वो चालीस परसेंट या उससे अधिक, उससे अधिक के लिए जो है दो सौ रुपये देना पड़ेगा और अन्य सभी उम्मीदवारों के लिए साढ़े सात सौ रुपया देना पड़ेगा। तो ये समझ में आया आपको। जनरल कैटेगरी में विशेष रूप से पकड़ लीजिए पुरुषों को ही तो साढ़े सात सौ रुपया देना पड़ेगा। महिलाओं को अगर आप महिला हैं तो आपको दो सौ रुपया देना पड़ेगा। ओके, और बोल रहा है कि आपको नेट बैंकिंग वगैरह जो भी है आपको वहाँ से कुछ पैसा जो है काट सकता है, ये भी आपको बता दिया है। फॉर्म फिल का लास्ट डेट और फॉर्म फिल का शुरू का डेट क्या है ये बता देते हैं, नौ नंबर पॉइंट में दिया हुआ है। ये बोलता है आपका दस तारीख से फॉर्म जो है भरना शुरू होगा और फॉर्म का अंतिम तिथि जो होगा, लास्ट डेट होगा वो तेईस दो दो हज़ार चौबीस होगा। दस दो दो हज़ार चौबीस से फॉर्म जो है भरा जाएगा और तेईस दो दो हज़ार चौबीस तक जो है फॉर्म भरा जाएगा। लास्ट भुगतान की अंतिम तिथि यानी अगर अगर आप पेमेंट नहीं करें, यहाँ पे आपका पेमेंट पेमेंट जो है किसी भी कारण से अटक गया है तो <clears throat> आप पच्चीस दो दो हज़ार चौबीस के अंदर पेमेंट कर दीजिएगा, क्योंकि ये पेमेंट का लास्ट डेट है। और बोल रहा है कि ऑनलाइन आवेदन प्रारंभ करने की तिथि जो होगी वो बोल रहा है कि वो तो मैंने आपको बताया दस दो दो हज़ार चौबीस, और आवेदन भरने की अंतिम तिथि बोल सकते हैं कि पच्चीस दो दो हज़ार चौबीस। लेकिन आप कोशिश कीजिएगा तेईस के अंदर, दस से लेकर तेईस के अंदर तक आप आवेदन को भर दीजिएगा। अगर आप ऑनलाइन पेमेंट कर रहे हैं या पेमेंट रजिस्ट्रेशन भुगतान की अंतिम तिथि बोल रहा है तो पच्चीस तारीख मानी जाती है, माना है। ओके, <clears throat> ये देखिए मैंने आपको बोला ना पीडीएफ, यहाँ पे देखिए कागजात का ऑनलाइन आवेदन भरते समय अभ्यर्थियों को, ऑनलाइन भरते समय अभ्यर्थियों को प्रमाणित प्रमाण पत्र और कागजात को पीडीएफ फॉर्मेट में देना पड़ेगा, ठीक है। और ऑनलाइन आवेदन पत्र माध्यमिक शिक्षा पात्रता एस्टेट 2023 के रिजल्ट नंबर के स्थान पर B S E D unique I D number एवं निर्गत तिथि के स्थान पर प्रतिफलन प्रकाशन की तिथि अंकित करेंगे। अगर आपका अगर आपका एस्टेट क्लियर है, वहाँ पे B S E B unique I D number जो मांगता है उसके स्थान पर आप एस्टेट का देंगे। जो एस्टेट का जो रिजल्ट निकला है उसका जो तिथि का अंत, मैंने बोल रहा है कि दो हज़ार तेईस के रिजल्ट कार्ड नंबर के स्थान पर B S E B S E B unique I D number एवं निर्गत तिथि के स्थान पर प्रतिफलन प्रकाशन की तिथि जो है आप वहाँ डालेंगे। और अंतिम ऑनलाइन अगर सी टेट ऑनलाइन आवेदन पर प्राथमिक एवं मध्य मध्यालय के लिए सी टेट उत्तीर्ण उम्मीदवार प्रमाण पत्र अंक पत्र में अंकित सीरियल नंबर में निर्गत तिथि अंकित करेंगे। जो सी टेट का उत्तीर्ण प्रमाण पत्र वहाँ पे सीरियल नंबर जो होगा वो वहाँ पे आपको देना पड़ेगा। तो ये सब यहाँ पे बोल रहा है। ओके, और, और क्या है, और एप्लीकेशन डाउनलोड वगैरह करने के लिए यहाँ पे आपको और तो ऐसा कुछ नहीं है, ये ख़त्म हो गया। तो आपको वीडियो आशा करती हूँ कि वीडियो जो है इन्फॉर्मेटिव होगा, ठीक है, वीडियो जो है इन्फॉर्मेटिव होगा आपके लिए। और अगर कुछ क्वेरीज़ हैं तो पूछिएगा, ठीक है। और अगर आपको ललित कला विषय के लिए कुछ दिक्कत है या फिर अगर आप ललित कला विषय में कुछ समझ नहीं पा रहे हैं तो भी आप पूछ सकते हैं। मैं इस कोशिश करूँगी आपके आंसर क्वेश्चन को देने के, क्वेश्चन का जो है आंसर देने के लिए। लेकिन मुझे जहाँ तक पढ़ के लगा कि ललित कला विषय में सीटेट या स्टेट की बात तो यहाँ पे कहीं की नहीं है, लेकिन नौ से दस और छः से दस का जो कैटेगरी था उसमें सी एस टेट पेपर वन की बात कही गई थी। तो I think state paper one आपको जो है लगेगा। <clears throat> आप फॉर्म फिल की कर सकते हैं। अगर आप देख सकते हैं कि अगर आपका ऐसा ले रहा है तो बहुत ही अच्छी बात है, वेल एंड गुड होगा वो चीज़ तो। और अगर नहीं ले रहा है तब तो यहाँ पे क्योंकि कंप्यूटर जो विषय है, कंप्यूटर का जो विषय है उसके लिए लेकिन कह दिया है कि एस्टेट पेपर वन लगेगा, कंप्यूटर शिक्षक बनने के लिए एस्टेट पेपर वन जो है लगेगा। लेकिन ललित कला, संगीत कला और फिज़िकल एजुकेशन के लिए ऐसा कुछ जो है उन्होंने वहाँ पे नहीं कहा है। तो हम ये मानकर चल सकते हैं कि हम शायद ललित कला वाले शायद फॉर्म फिल कर सकते हैं। तो अगर आपको इसके बारे में और भी कुछ अच्छी जानकारी अगर आपको है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करें ताकि लोगों का भला हो और लोग जो है अगर वो भ्रमित हुए हों तो उनको जो है सही राह मिल सके। ठीक है, तो आज का वीडियो जो हम यही ख़त्म करते हैं। वीडियो जो है बहुत ही लंबा हो चुका है क्योंकि मैंने बहुत ज़्यादा ही डिटेल में जो है चीज़ों को बता रखा है, बताया है। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो जो है जल्द ही एक आएगा एमसीक्यू का वीडियो आपका, तो आप बने रहिए चैनल के साथ। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय। पर अच्छे से पढ़िए।